अभी जो रिसेंटली बजट में आया है कि आपको सात लाख रुपए तक कोई टैक्स नहीं भरना, पहले तीन लाख तक आपका टैक्स ज़ीरो है तो मैं आपको बता दूँ कि आज की डेट में इनकम टैक्स में दो प्रकार के टैक्स स्लैब चल रहे हैं। The old one, my right hand is the my old tax regime and the my left hand is the my new tax regime. Old tax regime अगर आप एम्प्लॉयड हैं तो आपको एचआरए का डिडक्शन मिलता है, आपको रीइंबर्समेंट अलाउंसेस वगैरह का डिडक्शन मिलता है, आपको पीरियडिकल्स अलाउंसेस वगैरह डिडक्शन मिलता है। You are eligible for this home loan का इंटरेस्ट है ट्वेंटी फोर बी के अंदर, उसके लिए डिडक्शन मिल जाएगा आपको। आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलता है पचास हज़ार रुपये तक का। आप अगर एल आई सी वगैरह, पी पी एफ, आपका जी पी एफ, आपका P F, S I P, school fees, principal amount home loan का, मेडिकल इंश्योरेंस एटी डी का, आप हैंडीकैप हैं तो एटी यू है, eighty D D, eighty D D भी अगर आप किसी ने किसी का आपने कोई मेडिकल ट्रीटमेंट करवाया है डिपेंडेंट पर्सनस का, वो सारे डिडक्शंस मिलते थे आपको। यहाँ तक कि आपको डोनेशंस एटी जी या eighty G G C political party donations भी मिलते हैं आपको। लेकिन न्यू regime में ऐसा कुछ नहीं है। न्यू regime में सिर्फ और सिर्फ एक डिडक्शन है, वो भी अगर आप सैलरीड एम्प्लॉय हैं तो आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हज़ार का मिलेगा, अदरवाइज उसके अलावा कोई भी डिडक्शन आपको अलाउ नहीं है। इसका मतलब अगर मैं एक बिजनेसमैन हूँ, मेरी इनकम सात लाख एक हज़ार रुपये होती है तो मुझे पूरे पे टैक्स भरना पड़ेगा। और यहीं अगर मैं सैलरीड हूँ और मेरी इनकम सात लाख इक्यावन हज़ार हो जाती है ग्रॉस, ग्रॉस मेरी सात लाख इक्यावन हज़ार है, विदाउट एनी डिडक्शन सीधा सीधा आपको टैक्स भरना पड़ेगा। वहां पे फिर कोई डिडक्शन नहीं है, सात लाख तक का जीरो कुछ नहीं है। हाँ, अब बात आती है कि सात लाख तक का जो, जो छूट मिल रहा है आपको न्यू regime में, this one is again new regime, वहां पे सात लाख तक में आपको टैक्स का रिबेट दिया गया है, ठीक है। अब उस रिबेट के अंदर कैपिटल गेन इनकम भी कवर हो जाएगी अगर रिबेट आ रहा है उस अमाउंट के अंदर, तो सात लाख के अंदर अंदर ग्रॉस आ रही है तो। वैसे ही Old regime में भी पांच लाख के अंदर अंदर अगर आपकी ग्रॉस आ रही है, taxable gross income, sorry taxable income, total income अगर आपकी पांच लाख के नीचे नीचे आ रही है तो वहां पे आपको साढ़े बारह हजार का है। और न्यू regime में आपका अगर टैक्सेबल इनकम सात लाख के नीचे है तो आपको पच्चीस हजार का रिडक्शन है। तो what is applicable on you, which is beneficial, the old one और the new one, you need to decide. आपको चूज करना पड़ेगा केस टू केस बेसिस में, क्योंकि हो सकता है कि जैसे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज की बात करूं मैं, एक ही रैंक पे दो पर्सन है, दोनों के बराबर की सैलरी होती है, लेकिन एक हो सकता है कि होम लोन ले रखा है तो उसको डिडक्शन मिलके Old regime में बेनिफिट मिले, एक नहीं हो सकता है कि होम लोन नहीं ले रखा, उसने गवर्नमेंट का क्वार्टर ले रखा है तो उसको न्यू regime में बेनिफिट मिले। तो केस टू केस आपको एनालिसिस करना है कि आपके लेवल पे क्या डिसीजन आ रहा है। जैसे कल पी चिदम्बरम साहब ने भी ये कहा कि भैया आपको क्या चूज करना है, क्या आपके लिए बेनिफिशियल है, आप अपने सीए से कंसल्ट किए बिना डिसीजन ना लें।
तो again I am saying newspapers या media social media friend circles इनमें आप डिस्कशन करें एग्री लेकिन आपको एक अप्रैल 2023 से आपके ऊपर कौन सा टैक्स एप्लीकेबल होगा, ये आपको अपने सीए से डिस्कस करके ही करना है। किस प्रकार के इन्वेस्टमेंट में आपको और टैक्स बचाया सक, बचाया जा सकता है Old regime का बेनिफिट ले सकते हैं, नहीं ले सकते हैं, ये आपको डिसाइड करना है। Thank you.